नमस्ते, आज हम वित्त वर्ष 2022-23 की बजट समीक्षा के बारे में जानेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए बजट पेश कर दिया है। यह 1 फरवरी 2022 को पेश किया गया। इस साल का कुल बजट उनतालीस पॉइंट पैंतालीस लाख करोड़ रुपए का है। यह पेपरलेस बजट है। महामारी के माहौल में विकास पर अधिक फोकस किया गया है। हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन एक लाल कपड़े में लिपटा टैबलेट लेकर संसद भवन पहुँची। उन्होंने इक्यानवे मिनट तक बोला, जिसमें उन्होंने दस हज़ार छः सौ पचास शब्द बोले। उन्होंने कहा कि इस बजट से अर्थव्यवस्था तेजी से दौड़ेगी। भारत की आर्थिक विकास दर नौ पॉइंट दो प्रतिशत रहने का अनुमान है। बजट में आयकर दरों में कोई बदलाव नहीं किया गया। महिलाओं के लिए कई तोहफे इस बजट में हैं। पॉलिश हीरे सस्ते किए गए हैं। रत्नों पर शुल्क घटाकर पाँच परसेंट कर दिया गया है। मिशन शक्ति और मिशन वात्सल्य शुरू किया गया। सक्षम तथा आंगनबाड़ी और पोषण 2.0 कार्यक्रम भी लॉन्च किया जाएगा। आम आदमी का भी ध्यान इस बजट में रखा है। गरीबों के लिए अड़तालीस हजार करोड़ रुपए से 80 लाख घर बनाए जाएँगे। शहरी इलाकों में पीएम आवास योजना को बढ़ावा दिया जाएगा। 1.5 लाख डाकघरों में कोर बैंकिंग तथा एटीएम सुविधा दी जाएगी। शिक्षा के क्षेत्र में एक क्लास एक टीवी चैनल को 12 चैनल से बढ़ाकर 200 चैनल किया जाएगा। व्यावसायिक शिक्षा के लिए डिजिटल यूनिवर्सिटी बनेगी। दो लाख आंगनबाड़ियों में सोलर एनर्जी का इस्तेमाल होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जाएगा। 2025 तक सभी गांवों में ऑप्टिकल फाइबर बिछाई जाएगी। नेशनल हाईवे पच्चीस हजार किलोमीटर तक बढ़ाए जाएँगे। हाईवे के लिए बीस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन के लिए कस्टम नियम आसान किए जाएँगे। नए वित्त वर्ष में ई पासपोर्ट शुरू किए जाएँगे। यह आर एफ आई डी और बायोमेट्रिक्स पर काम करेगा। ऐसे पासपोर्ट में इलेक्ट्रॉनिक्स माइक्रोचिप लगेगी। कोरोना काल में मेंटल हेल्थ पर फोकस किया जाएगा। टेलीमेंटल हेल्थ प्रोग्राम व national digital health mission launch किए जाएँगे। देश की रक्षा के लिए पाँच पॉइंट पच्चीस लाख करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। बीते साल से नौ पॉइंट सात फीसदी ज़्यादा है।
मेक इन इंडिया और मेक फॉर द वर्ल्ड पर जोर दिया जाएगा। डीआरडीओ को 25 फीसदी अधिक धनराशि दी जाएगी। वोकल फॉर लोकल के तहत अड़सठ प्रतिशत की खरीदारी होगी। रक्षा उपकरण देश में बनाए जाएंगे। क्रिप्टो करेंसी पर 30 प्रतिशत टैक्स लगेगा। लेन देन पर एक प्रतिशत टीडीएस देना होगा और नुकसान पर सेट ऑफ नहीं मिलेगा। शेयर निवेश पर 10 प्रतिशत तथा 15 प्रतिशत टैक्स की व्यवस्था की गई है। लेन देन पर zero point one percent S T T और नुकसान पर सेट ऑफ दिया जाएगा। अन्नदाता के लिए भी बड़ी सौगात दी है। अब एमएसपी सीधे किसान के बैंक खाते में जाएगी। नए वित्त वर्ष में एक लाख किसानों से 1208 मीट्रिक टन गेहूं और धान खरीदा जाएगा। एमएसपी के जरिए दो पॉइंट सैंतीस लाख करोड़ रुपए किसानों के खातों में भेजे जाएंगे। कीटनाशक मुक्त प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। तिलहन की खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। कीटनाशक के लिए ड्रोन के इस्तेमाल को बढ़ावा दिया जाएगा। पीपीपी मॉडल में एक योजना की शुरुआत की जाएगी। यह किसानों को हाईटेक बनाने के साथ साथ भूमि रिकॉर्ड के डिजिटलकरण में भी तेजी लाने का कार्य करेगी। केन बेतवा नदी को जोड़ने के लिए भी परियोजना की घोषणा हुई है। यह चौतालीस हजार करोड़ रुपए से शुरू होगी। इससे नौ लाख किसानों को लाभ होगा। सरकार ने 2023 को मोटा अनाज वर्ष घोषित किया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा है कि रेलवे छोटे किसानों, मध्यम उद्यमों के लिए परिवहन ढांचा विकसित करेगी। स्थानीय उत्पादों की आपूर्ति बढ़ाने के लिए एक स्टेशन एक उत्पाद योजना शुरू की जाएगी। इससे देश के विकास को गति मिलेगी। मनरेगा के लिए तिहत्तर हजार करोड़ रुपए आवंटन का प्रावधान है। हर घर नल योजना भी शुरू की जाएगी। इसके लिए साठ हजार करोड़ का प्रावधान रखा गया है। रेलवे को भी 400 वंदे भारत ट्रेनों की सौगात मिली है। ये अगले तीन सालों में चलाई जाएगी। रेल किराया नहीं घटेगा। सौ गति शक्ति कार्गो टर्मिनल भी बढ़ाए जाएंगे। सभी परिवहन क्षेत्रों के विकास को सात इंजन से संबोधित किया गया। ये सात परिवहन सड़क, रेलवे, हवाई अड्डे, बंदरगाह, सार्वजनिक परिवहन, जलमार्ग और माल वाहन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसे विकास का नया विकास कहकर संबोधित किया है। यह अर्थव्यवस्था को मजबूत करेगा, सामान्य जन के लिए नए अवसर बनाएगा।
गरीब वर्ग का कल्याण करेगा। वहीं पर राहुल गांधी द्वारा इस बजट की आलोचना की गई है। उनका कहना है कि किसानों एवं मध्यम वर्ग का ध्यान नहीं रखा गया है, उनके लिए कुछ भी नहीं है। उन्होंने इसे अमीरों का बजट कहा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल का कहना है कि इस बजट ने मायूस किया है, इसमें आम जनता के लिए कुछ नहीं है। महंगाई कम करने की भी कोशिश नहीं की गई, जबकि सरकार ने चौदह क्षेत्रों में शुरू हुई पीएलआई स्कीम के जरिए साठ लाख नई नौकरियां देने का ऐलान किया है। अगले दस साल में तीस लाख नौकरियां भी दी जाएंगी। छोटे व मध्यम वर्ग के लिए व्यापार के लिए कर्ज गारंटी योजना मार्च 2023 तक बढ़ा दी गई है। तो ये बजट आपको कैसा लगा, अपने विचार बताएं। इसी के साथ ही ये वीडियो समाप्त होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।